सबी दर्शकों को नमस्कार हिंदुस्तान न्यूज टूडे में आपका स्वागत है बड़ी खबर 90 वर्षिय विर्दा बनी चर्चा का विशे स्याम 7 बजे तक दर्ती फटने वै उसमें समाने का किया था दावा अलवरजि लेके खेरली कस्बे में 90 वर्षिय विर्दा कस्बे में चर्चा का विशे बनी रही जानकारी के अनुसार 90 वर्षिय खेरली निवासी चिरणज़ूई पतनी दीपाराम सैनी सुबह 11 बजे से अपने घर की चार दिवारी के अंदर गुलाल वै बांस की परिदी बन कर ध्यान में बैठ गई उसके परिजनों ने बताया कि उसकी मा को तीन महीने से परमात्मा से कुछ संकेत मिलने लगे थे जिसका वो हमेशा जिकर करती रहती थी उसी परकार आज भी उन्होंने बताया कि आज शाम साथ बजी तक धरती फटने फटेगी और वो उसमें समा नब्बे वर्षिये विर्दा चिरोंजी के ध्यान में बैठने के बाद आसपास की महिलाओं की भीड एक्तरित हो गई और भजन कीरतन का आयोजन शुरू किया गया इस मामले की जानकारी जंगल में आग की तरह फैल गई और कस्बे के लोगों को दुआरा विर्दा को उसे अंदविश्वास के चक्कर में नहीं पड़ने की अपील भी की लेकिन आमजनों में स्याम तक धरती फटने जैसी घटना उत्सुकता ने रोके रखा शाम साथ बजे बाद पुलिस परसासन ने मोके पर जाकर आमजन से पुने अंदविश्वास में नहीं पड़ने की मामला स्यान्त करवाया देखिए हमारी एक्विप्ट अब इन माता को देखते हैं वह इनको दीक रहे हैं वह इन से सपर स्टिकर इनको सोने देरें एक महिना हो गया जिए आज का टैम दिया है अब यह जाने जाने वाले हैं अच्छा तो अभी इन्होंने जो अपनी जगह बनाई हुई है पीशे म जिस तरह से देख रहे हैं तो जैसे क्या होगा क्या जटना कटने वाली है उसके बारे में थोड़ा सा बताएं उनसे इन्होंने यही कहा है कि तुम यहां बेट जाना जगह का निसांद बता दिया जगह बेटी हुई है उनकी भक्ति का नुसार जो किस हो रहा है इनकी ऊपर होगा अब उपर बाला जाने ने क्या होने वाला है पर क्या बताएंगे इसके बारे यह संसार शोड़े जाने वाले हैं अज अपने मन से यह कह रहे हैं ने सुनने में आथा जैसे कोई धर्ती फटेगी यह सवार्ण ना जानता क्या होगा वहाब भी देख लेना आज के लिए बताया एनोंने